So, Hello दोस्तो, हमारा लास्ट टॉपिक हुआ था, वो इसे पिछले बाले पेस तक, So, आज हमारा टॉपिक है, अडिशन और थ्री डिजित नंबर्स विद कैरिंग फ्रॉम वन्स तू तू तेंज So, वन्स से कैरी लेकर, टेंज में जाना है, थ्री डिजित नंबर्स को लेकर, जैसे कि आप ये देखे, 8 प्लस 5, 13, 13 का 3, 1 कैरी, 3 प्लस 4, 7 प्लस 1, 8, आप कोई कैरी नहीं आया है, तो 2 प्लस 1, 3, 383 आपका अंसर, इस तरीके से आपको ये स्क्रिन शॉट ले लिजिए, ये पूरा-पूरा आपको करना है, वैसे एडिशन में प्रॉब्लम नहीं होते हैं, फिर भी आपको करना है, ठीक है, ये देखे, ये अब्जर्व करिए इस तरीका से आपको करना होता है, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, तो देखे, यहाँ पे 5 दिख रहा आपको, और यहाँ पे भी 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहाँ पे 6 दिख रहा आपको, तो हम लोग करते हिए हैं, लेकिन एक्शुली में इस तरह से हो रहा होता है, ठीक है, ये वाला भी स्किन लेजे यह आपको करना है अब जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है प्रॉपर्टीज ओफ एडिशन इतना इंपॉर्टेंट है कि इसको इस्टुएंट इग्नोर कर देते हैं और एक्जाइम में समझी में नहीं आता है कि हमारे बुक में था या नहीं और प्रॉपर्टी क्या होता है कम्यूटेटी प्रॉपर्टी ओफ एडिशन आपको याद रखना है और प्रॉपर्टी कम्यूटेटी अभी एक क्लोजर आपको नहीं पढ़ाया जा रहा है क्लोजर प्रॉपर्टी शायद आगे पढ़ाया जाए आपको क्लोजर भी प्रॉप और commutative property, मतलब आप किसी दो number को अगर add कर रहे हैं, तो आप पहले वाले number को बाद में भी लिख दीजिएगा, तो answer वही आने वाला है, समझ रहे हैं, ठीक है, तो इसे कहते है, order property, commutative property, grouping property क्या होता है, ये बहुत important है, last वाला आपको याद रखना है, ये order वाले को commutative कहते ह पहले को associative, associative property, ये आपके exam में आता ही आता है, ठीक है, तो ये associative क्या होता है, इसमें तीन numbers होते है, अब चाहे तो आप किसी को किसी के साथ add कर लो, जैसे कि मैं लिखता हूँ 2 plus 3 plus 5, और मैं फिर से लिखता हूँ 2 plus 3 plus 5, लेकिन पहली बार ही मैंने इन दोनों को पहले add क आप देखिए 5 plus 3, 8 and 8 plus 2, 10, इस बार क्या होगा, 3 plus 2, 5 and 5 plus 5, 10, तो दोनों बार ये answer same आया, same आया मतलब कि yes, it follows the property, ये जो है, ये property addition में follow हो रहा है, ठीक है, मतलब follow हो रहा है, मतलब काम कर रहा है, सही है, गलत नहीं है, false नहीं है, तो इसे हम कहेंगे associative property या फिर grouping property, और हमारा ये है, zero property, अभी आपको जादा नहीं, ये तीनी चीज़ याद रखनी है, कौन-कौन सा था, order वाले को हम commutative कहते है, grouping वाले को associative कहते है, और zero property, zero property हमें ये बोलता है, कि कि किसी भी number के साथ zero add किया जाए, तो वो number नहीं change होता है, the sum of any number and zero is the number itself, ये आपको याद होता है, जैसे कि two plus zero equals to two, seven plus zero is equals to seven, ठीक है, अब ये आपको homework में करना है, इसका पिस्किन साटरे लीजे, तब तक है ये, thank you, thanks for watching and subscribe to the channel.